अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं Dr. Muhammad Ashraf. मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किया था कि कैसे हम SPSS में डाटा कोडिंग कर सकते हैं और अगर मिसिंग वैल्यूज़ हैं हमारे डाटा में तो उसको हम कैसे हैंडल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा monotone response. Monotone response occurs when a respondent answer all question by selecting the same option. For example, हम एक क्रॉस सेक्शनल survey में 5 लाइकर्ट स्केल यूज करते हैं और एक रिस्पोंडेंट हमारे 5 लाइकर्ट स्केल्स में से 3 के ऑप्शंस को यूज करते हुए तमाम क्वेश्चंस के आंसर देता है। तो इस तरह का रिस्पांस जिनमें रिस्पोंडेंट तमाम क्वेश्चंस के आंसर सेम दे रहा है या एक ही स्केल का ऑप्शन चूज करके दे रहा है, तो इस तरह के रिस्पांस को हम monotone response कहते हैं। अगर हमारे डाटा में इस तरह के monotone response हों तो ये हमारे डाटा एनालिसिस को सिग्निफिकेंटली इम्पैक्ट करते हैं। इसलिए डाटा एनालिसिस करने से पहले हमें ऐसे तमाम monotone response को आइडेंटिफाई करना होता है और उनको हमारे डाटा से डिलीट करना होता है। उसका सिंपल तरीका ये है कि हम अपने तमाम रिस्पॉन्सेज को वन बाय वन चेक करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि रिस्पोंडेंट ने तमाम क्वेश्चंस के सेम ऑप्शन चूज किए हुए हैं। तो इसका वेरी सिंपल, जो कि थोड़ा सा मुश्किल है, टाइम कंज्यूमिंग है, वो ये कि आप वन बाय वन तमाम केसेस को देखते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये SPSS की फाइल है और SPSS की फाइल में हमारे पास डाटा रिस्पोंडेंट का रोज में होता है, जिनको हम केसेस कहते हैं, और कॉलम्स में हमारे पास वेरिएबल्स का डाटा होता है। तो इस तरह कॉलम्स में वेरिएबल्स और रोज में केसेस या रिस्पोंडेंट के रिस्पॉन्स होते हैं। अब जैसे वन केस पहले रिस्पोंडेंट ने तमाम क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं यहाँ पे, इसी तरह वन बाय वन सारे चेक करते हैं और अगर आपको कहीं कोई रिस्पॉन्स ऐसा मिलता है जिसमें तमाम आंसर सेम है तो वो आपके मोनोटोन कंसीडर होंगे। अब आप देख सकते हैं कि ये फिफ्थ रिस्पॉन्स जो है इसमें तमाम क्वेश्चंस के आंसर रिस्पोंडेंट ने 4 ऑप्शंस को चूज करके दिए हैं। आप देख सकते हैं कि हर क्वेश्चन का आंसर 4 है। मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखता हूँ। आप देख सकते हैं कि इस रिस्पोंडेंट ने हर सवाल का जवाब 4 ऑप्शंस को चूज करके दिया है। अब ये एक monotone response है, इस रिस्पॉन्स को हमें डिलीट करना होगा। तो इसको डिलीट करने का क्या तरीका है, सिंपली हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, हमारे पास ये क्लियर का एक ऑप्शन शो है, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये डिलीट हो। तो इस तरह हमने इस monotone response को डिलीट कर दिया। हमें मजीद आगे देखना होगा। फॉर एग्जाम्पल ये देख सकते हैं कि रिस्पॉन्स नंबर 11, इसका भी रिस्पोंडेंट ने सेम आंसर दिया हुआ है। अब इस रिस्पोंडेंट ने तमाम क्वेश्चन के आंसर के लिए 1 का ऑप्शन चूज किया। देख सकते हैं कि तमाम क्वेश्चंस के आंसर के लिए ऑप्शन 1 चूज किया हुआ है। तो अब ये भी एक monotone response है, इसको भी हमें डिलीट करना होगा, क्लियर कर दें। इसी तरह वन बाय वन हमें तमाम रिस्पॉन्सेज को देखना होगा। अगर कहीं हमें monotone response मिलता है तो उसे हमें डिलीट करना होगा। तो आप जैसे देख सकते हैं कि इस डाटा में I think सिर्फ 2 ही monotone response थे जो मैंने डिलीट कर दिए। तो जब आप monotone response अपने डाटा में आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो फिर आप अपने डाटा एनालिसिस में उनको रिपोर्ट भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इस डाटा में 295 रिस्पॉन्सेस थे जिसमें से दो monotone response है, तो आप अपने डाटा एनालिसिस में monotone response analysis वाले सेक्शन में वेरी कैटेगोरिकली लिखेंगे कि दो रिस्पोंडेंट के रिस्पॉन्सेस मोनोटोनो थे जिनको हमने डाटा एनालिसिस से एक्सक्लूड कर दिया। अगर आप monotone response data analysis से रिमूव नहीं करते तो आपके रिजल्ट्स इन monotone response की वजह से इफेक्ट हो सकते हैं। I hope आप लोगों ने अंडरस्टैंड कर लिया होगा कि monotone response से क्या मुराद है और उनको हम कैसे हैंडल कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है डाटा एनालिसिस से रिलेटेड या इस monotone response से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will try to answer your question as soon as possible. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियोस आपको टाइमली मिलती रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।